अगर आप madhya pradesh के किसी भी जिले से हैं और बाजार में जा रहे हैं और गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें अगर आपको दिख जाएं तो यह मत सोचिएगा कि ये किसी फिल्म की शूटिंग चल रही है जो लंबी लंबी गाड़ियों का काफिला निकल रहा है, क्योंकि इस समय madhya pradesh में जलवा बिखेर रहे हैं BJP के वो लोग जो हो रहे हैं Congress में शामिल। नमस्कार, मैं हूं girraj sharma और आप देख रहे हैं Saral talk. सभी से एक अपील है, इस आवाज को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ Saral talk को ज्वाइन व thanks button के द्वारा आर्थिक रूप से सपोर्ट कीजिए, जिससे हम और बेहतर स्वतंत्र पत्रकारिता कर सकें। madhya pradesh में इस समय लंबी लंबी गाड़ियों का काफिला जाता हुआ नजर आ रहा है और उनके वीडियो social media पर बड़े ही अंदाज में वायरल करवाए जाते हैं या वायरल होते हैं। इस समय madhya pradesh में एक माहौल बना हुआ है कि BJP से जुड़े हुए लोग एक बड़े काफिले के साथ Congress में शामिल होने के लिए निकलते हैं। इस प्रकार के वीडियोस 8-10 दिन में आपके सामने आ ही जाते होंगे। एक वीडियो आज social media पर फिर से आ गया और यह वीडियो madhya pradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan का जो क्षेत्र है budni, वहां के एक BJP से जुड़े नेता हैं राजेश पटेल, उनका आया है। राजेश पटेल करीब 1500 कार्यकर्ताओं के साथ अपने काफिले के साथ सफेद रंग की गाड़ियां जा रही हैं दनदनाते हुए पूरे जलवे के साथ, और राजेश पटेल बाहर निकल करके अभिवादन कर रहे हैं जनता का और होने जा रहे हैं Congress में शामिल। यह पहला काफिला नहीं है, इससे पहले भी कई तरह के काफिले आपने देखे होंगे कि लोग Congress में शामिल हो रहे हैं। आखिर BJP के लोग जो जितने जोश के साथ BJP में आ गए थे या BJP से जुड़े हुए थे पहले से, वो अब Congress में क्यों हो रहे हैं शामिल? क्या BJP में असंतुष्टता की वजह क्या है? जब इसको लेकर के madhya pradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan से पत्रकारों ने इंदौर में सवाल कर डाला तो मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan कहते हैं मैं कुछ भी नहीं कहूंगा। आखिर एक ऐसे मुख्यमंत्री जो बोलने के लिए आतुर रहते हैं, लंबे लंबे भाषण देते हैं, बड़े अंदाज में बोलते हैं, तो आखिर यहां पर कुछ क्यों नहीं कहेंगे? जब इस प्रकार का सवाल किया गया है जो madhya pradesh की जनता भी जानना चाहेगी तो उस पर तो बोलना ही चाहिए था। हालांकि madhya pradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan आमतौर पर बेरोजगारों के लिए भी नहीं बोलते हैं, महंगाई पर भी बोलते हुए नजर नहीं आते हैं। हाँ, उनके हित की बात हो तो शायद वो घंटे, दो घंटे, तीन घंटे बोल सकते हैं। चलिए, shivraj singh chouhan तो कुछ भी नहीं बोल रहे हैं, लेकिन आप क्या बोल रहे हैं वो COMMENT बॉक्स में जरूर बताइए। इस वीडियो को हर जगह SHARE कीजिए, साथ ही साथ Saral talk का Facebook page, Twitter page, Telegram page, Instagram page सभी को आप फॉलो कीजिए और Saral talk को ज्वाइन व thanks button के द्वारा आर्थिक रूप से जरूर सपोर्ट कीजिए, जिससे हम और बेहतर कार्य कर सकें। नमस्कार।